Hello everyone, Utkarsh classes की ऑनलाइन पाठशाला में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और हम अपनी जो है विश्व का भूगोल सात सीरीज जो है डिस्कस कर चुके हैं। आज हम अपनी आठवीं सीरीज की ओर बढ़ रहे हैं और आज का हमारा टाइटल है जो कि आप पहले भी थंबनेल में देख चुके होंगे, Volcano यानी ज्वालामुखी। ठीक है, आप लोगों ने अक्सर, मतलब ये तो लगभग ऐसा शब्द है जो सभी ने सुना होता है कि क्या ज्वालामुखी फट रहा है, Volcano, ज्वालामुखी, ये तो ऐसे शब्द हैं, भूकंप कि जो बहुत ही आम भाषा में भी, अखबार में भी अक्सर हमें देखने को मिलते हैं। तो आइए आज हम इसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि बेसिकली जो ज्वालामुखी है, Volcano है, वो है क्या। ठीक है, देखो दो शब्द होते हैं, एक होता है Volcano और एक होता है वोल्केनोसिटी। वोल्केनोसिटी या वोल्केनिज्म, दो वर्ड्स होते हैं ये। ठीक है, एक तो Volcano और एक वोल्केनिसिटी या वोल्केनिज्म। क्या मतलब होता है दोनों का, क्या दोनों में डिफरेंस है? इसको हिंदी में बोलेंगे ज्वालामुखीयता, ज्वालामुखीयता या ज्वालामुखी प्रक्रिया, कुछ इस तरीके से भी इसको बोल सकते हैं। ठीक है, तो ज्वालामुखी और ज्वालामुखीयता दो शब्द हैं। जनरली इनको कहीं कहीं इंटरचेंजेबली यूज करते हैं कि आ, कभी ज्वालामुखी आपको देखने को मिलेगा, वहीं ज्वालामुखीयता, लेकिन इन दोनों ही शब्दों में कुछ बेसिक डिफरेंस है, थोड़ा सा अंतर है, और वो क्या है तो वो हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए Volcano, ज्वालामुखी, चलिए पहले आपसे सुनते हैं कि ज्वालामुखी क्या होते हैं। जल्दी से अपने चैट बॉक्स में अपना आंसर लिखें कि क्या होते हैं ज्वालामुखी, Volcano क्या है। जल्दी से अपने आंसर चैट बॉक्स में, मैं वेट कर रही हूं कि आ, क्या होते हैं ज्वालामुखी। कुछ लोग पूछ रहे हैं ये राजस्थान पुलिस के सिलेबस में है क्या। देखिए ये जो सारी चीजें हैं ये सारे ही एग्जामों के जी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये जो चीजें हम डिस्कस कर रहे हैं ये बेसिक जीके हैं, तो ये तो सारे ही एग्जाम जहाँ पे भी जीके का पेपर होता है उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। ज्वालामुख में हो जिनके लावा, जमीन से लावा निकलना, लावा जो अर्थ के नीचे दबा हो। ठीक है, सब अलग अलग जो है जवाब दे रहे हैं कि आ, क्या होता है ज्वालामुखी, हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। देखो ज्वालामुखी, जैसे किसी ने बोला कि ज्वाला लावा का निकलना, ठीक है, वो तो हो गया ज्वालामुखीयता, और एक होता है ज्वालामुखी। सबसे पहले हम ज्वालामुखी डिस्कस करते हैं, यानी ज्वालामुखी, ज्वाला का मुख, किसी एक ने लिख के बताया था ज्वाला का मुख, ठीक है, उसे ही बोलते हैं ज्वालामुखी, ठीक है। जैसे मान लीजिए सपोज ये एक छेद हो गया पृथ्वी में, नीचे से फोर्स लगा, ये सब हम देख चुके हैं। हमारी प्लेट विवर्तने की और महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत वाले जो हमारी दो सीरीज थी, उन दो सीरीज में हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे ये जो है नीचे से थर्स्ट क्रिएट होता है। तो नीचे से बल लगा और यहाँ पे जो है ये बल कहाँ से रिलीज हुआ, एक सतह पर आकर एक छेद के माध्यम से वहां पर आके मुक्त हो गया ये बल। तो वो जो छेद बनेगा, वो जो मुख बनेगा, उसे हम बोलते हैं ज्वालामुखी, ठीक है। यानी जिस छेद से होकर लावा निकलता है बेसिकली उस छेद को हम ज्वालामुखी बोलते हैं। और ज्वालामुखीयता क्या होती है? ज्वालामुखीयता होती है वो पूरा प्रोसेस, वो पूरी प्रक्रिया जिसके माध्यम से ज्वालामुखी बन रहा है, और उसके बाद की भी जो प्रक्रियाएं हो रही है, यानी ज्वालामुखी से संबंधित पूरी प्रक्रिया को हम बोलते हैं वोल्केनिसिटी या फिर ज्वालामुखीयता, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा ये तो क्लियर हुआ कि क्या होते हैं Volcano, क्या होती है ज्वालामुखी, वोल्केनिसिटी क्या है या ज्वालामुखीयता क्या है। अब हम आगे बढ़ते हैं इसके और पहलुओं की ओर। देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट है कि ज्वालामुखी किन पदार्थों से मिलकर बनते हैं, ठीक है। वो कौन कौन से पदार्थ हैं जिन जो ज्वालामुखी के साथ बाहर निकलते हैं, वो उस छेद में से बाहर निकलते हैं। तो इसमें हम देख लेते हैं एक एक करके। पहला जो चीज निकलती है, सबसे पहले देखिए जब भी ज्वालामुखी फटेगा तो सबसे पहली चीज जो ज्वालामुखी में से निकलेगी उसे क्या बोलेंगे, वो क्या होगी, वो होगी गैस। क्योंकि सबसे ज्यादा बल जो है वो क्या लगाएगी, गैस या जलवाष्प जो होती है वो सबसे ज्यादा बल लगाती है सतह के ऊपर, और इसलिए सबसे पहले जैसे ही ज्वालामुखी फटेगा बहुत ज्यादा मात्रा में गैस और जलवाष्प निकलेगी, ठीक है। तो गैस और जलवाष्प जो है सबसे पहले निकलेगी उसके अंदर से। अब इसके अंदर कौन कौन सी गैसें या कौन कौन सी और जो चीजें हैं, मिश्रण है ये, तो जलवाष्प की जो मात्रा है इसके अंतर्गत, जलवाष्प की मात्रा ये होती है लगभग 60 से 90 प्रतिशत। यानी जितनी भी गैसेस अंदर से निकलेंगी उन सारी गैसेस में सबसे बड़ा जो भाग होगा वो होगा जलवाष्प का, जो कि लगभग 60 से 90 प्रतिशत होगा। उसके बाद जो होंगे हमारी और बाकी गैसेस, उनमें कौन कौन सी हो सकती है, कार्बन डाइऑक्साइड हो सकती है, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड हो सकती है, या फिर नाइट्रोजन हो सकती है। इस तरह की बहुत सारी जो है गैसेस अंदर से निकलेंगी, ठीक है। तो हमने देखा जलवाष्प सबसे ज्यादा है, और अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि ज्वालामुखी से निकलने वाली जो गैसों का सम्मिश्रण होता है उसमें सबसे ज्यादा गैसेस जो हैं वो कौन सी होंगी, तो जो जलवाष्प है उसका प्रतिशत सबसे ज्यादा होता है 60 से 90 प्रतिशत, ठीक है। दूसरा जो हम देख रहे हैं, दूसरा क्या निकलेगा, उनको हम बोलते हैं विखंडित पदार्थ। विखंडित पदार्थ या जिनको इंग्लिश में बोलेंगे फ्रेगमेंटेड मटेरियल।
फ्रेगमेंटेड मटेरियल, ठीक है, विखंडित पदार्थ। अब इसमें देखो क्या होगा, विखंडित पदार्थ में क्या क्या होते हैं। जैसे ज्वालामुखी जब जहां से फटेगा, जहां से वो गैसेस निकलेंगी पृथ्वी के अंदर से, देखो तो लिथोस्फीयर, मैग्मा चैम्बर कहाँ है, एस्थेनोस्फीयर में, और उसके ऊपर क्या है, स्थल मंडल या लिथोस्फीयर। तो एस्थेनो एस्थेनोस्फीयर से जब निकल के वो लिथोस्फीयर को फाड़ कर जो आपकी गैसेस और आपका लावा निकल रहा है, तो लिथोस्फीयर की कुछ जो चट्टाने हैं वो भी उसके साथ उछल के बाहर निकलती हैं, फ्रेगमेंटेड मटेरियल या फिर जो टूटा फूटा चट्टानी भाग होता है वो, तो उसको भी हम उसके आकार के अनुसार हम बहुत सारे पार्ट्स में बांटते हैं। जैसे बॉम्ब, जो सबसे बड़ा भाग होगा, जो बड़े बड़े पत्थर के टुकड़े निकलेंगे उनको हम बोलते हैं बॉम्ब या बम बोलेंगे इनको हिंदी में। इसके अलावा आपके निकलेंगी लैपिली, इनको लैपिली ही बोलते हैं। बम से, बम तो बहुत बड़ा टुकड़ा हो गया, जो छोटा टुकड़ा होगा लगभग अखरोट के आकार का, उसका हम बोलते हैं लैपिली। उसके अलावा क्या होगा, स्कोरिया, कोई नुकीला टुकड़ा है पत्थर का, प्यूमिस, इन सबको हिंदी में भी यही बोलते हैं, स्कोरिया, प्यूमिस, ठीक है, ये सारी चीजें। इसके अलावा राख जो एकदम बारीक होगी, ऐश, ठीक है, वोल्केनिक ऐश इसको बोलते हैं, ज्वालामुखी राख बोलते हैं। तो ये सारी जो है विखंडित पदार्थ अंदर से निकलेंगे। तो अभी तक हमने देखी दो चीजें, गैस और जलवाष्प, और इसके अलावा दूसरा विखंडित पदार्थ। अब तीसरी जो इंपॉर्टेंट चीज निकलेगी अंदर से वो क्या होगा, वो होगा लावा, ठीक है। यानी देखिए गैस, फिर क्या हो गया सॉलिड या ठोस पदार्थ, और उसके बाद लिक्विड यानी लावा या मैग्मा जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। अब लावा जो होता है वो दो तरह का होगा, ठीक है, इसको हम देख लेते हैं अगले उसमें। लावा, लावा आपका होता है दो तरह का, पहला होगा अम्लीय लावा या एसिड, एसिड या अम्ल, ठीक है, अम्लीय लावा, और दूसरा होगा आपका बेसिक या क्षारीय लावा, या इसको पैठिक लावा भी बोलते हैं, इसको जनरली हिंदी में पैठिक लावा, ठीक है। तो दो तरह के लावा हम देखेंगे, एसिड और बेसिक, ठीक है। तो अब एसिड क्या होता है, एसिड में क्या होगा आपके कि एसिड में सिलिका की मात्रा क्या होगी, ज्यादा होगी, सिलिका की मात्रा ज्यादा होगी, जिसको एसआई से हम डिनोट करते हैं, ठीक है, सिलिका की मात्रा ज्यादा होगी। अब सिलिका की मात्रा ज्यादा होने से क्या होगा, इसका रंग जो होगा पीला होगा, रंग होगा पीला। जो सिलिका होता है वो सिलिका जो होता है वो लावा को क्या बनाता है, चिपचिपा और लस लस लसेदार बनाता है। इसका मतलब क्या बनाता है, पेस्टी बनाता है और थिक बनाता है। तो यानी जो अम्लीय लावा होगा वो क्या होगा, गाढ़ा होगा। ठीक है, सिलिका की वजह से इसका रंग होगा पीला और इसका जो वो होगा जो मतलब इसका जो होगी सघनता जो होगी या सांद्रता जिसे हम बोल सकते हैं वो होगी गाढ़ा, यानी ये पेस्टी होगा, गाढ़ा होगा। ठीक है, तो ये हमारा हो गया अम्लीय लावा। अब अम्लीय लावा जब निकलेगा तो क्योंकि वो गाढ़ा है तो ज्यादा दूर तक जाएगा या कम दूर तक, जल्दी से लिख के बताएं। अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं और यहाँ तक आपको समझ में आ गया है तो जल्दी से बताएं कि जो अम्लीय लावा होगा वो ज्यादा दूर तक फैलेगा या कम दूर तक फैलेगा। देखिए ये सिलिका ज्यादा है और इस वजह से ये गाढ़ा है, चिपचिपा होगा, पर लेकिन हम पूछ रहे हैं कि ये ज्यादा दूर तक फैलेगा या कम दूर तक फैलेगा, जल्दी से बताएं। कम दूर तक फैलेगा, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल करेक्ट जवाब, कम दूर तक फैलेगा। देखिए क्या होगा, जैसे ही ज्वालामुखी फूटा, ठीक है, अगर मान लीजिए ये पतला होता तो पतला होता तो क्या होता, जल्दी से दूर तक फैल जाता। जैसे मान लीजिए अगर आपके हाथ से एक तो दूध फैल गया, ठीक है, और या फिर आपके हाथ से शहद फैल गया, दोनों में से क्या दूर तक बह के जाएगा, दूध ज्यादा दूर तक बह के जाएगा। क्यों? क्योंकि दूध का गाढ़ापन कम है। तो जो ज्यादा गाढ़ा होगा वो कम दूर तक फैलेगा और कम दूर तक फैलने की वजह से क्या होगी, इसकी ऊंचाई ज्यादा होगी। यानी ऐसा ज्वालामुखी जिसमें से अम्लीय लावा निकलता है उसकी ऊंचाई ज्यादा होगी और चौड़ाई कम होगी। ठीक है, तो इतना समझ में आया हमको, इसकी ऊंचाई या हाइट ज्यादा होगी और चौड़ाई यानी विड्थ कम होगी। ठीक है, ये हो गया हमारा अम्लीय लावा। अब हम देखते हैं पैठिक लावा। जो बेसिक लावा होता है, पैठिक लावा होता है, उसके अंदर सिलिका की मात्रा क्या होती है, कम होती है। ठीक है, सिलिका की मात्रा कम होने के कारण इसका रंग होता है काला, ब्लैक या डार्क कलर का होता है ये। ठीक है, काला या गहरे रंग का होता है। ठीक है, अब ये काला और गहरे रंग का है तो इस वजह से क्या हुआ, ब्लैक और इसमें सिलिका की मात्रा कम है तो ये क्या होगा, ये कम गाढ़ा होगा या अधिक तरल होगा, लिक्विडिटी इसकी ज्यादा होगी। ठीक है, अब ये तरल ज्यादा है तो ये क्या क्या होगा, कम दूर तक फैलेगा या ज्यादा दूर तक फैलेगा, जल्दी से बताएं लिखकर। ये क्या है, कम गाढ़ा है, अधिक तरल है, तो कम दूर तक फैलेगा या ज्यादा दूर तक फैलेगा, जल्दी से बताएं।
हाँ, ज्यादा दूर तक फैलेगा, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, ज्यादा दूर तक फैलेगा। ये ज्यादा तरल है, कम गाढ़ा है, तो ये क्या होगा, ज्यादा दूर तक फैलेगा। अब ज्यादा दूर तक फैलेगा इसका मतलब क्या है, ये क्या होगा, ये चौड़ाई में ज्यादा होगा और ऊंचाई में कम होगा। चौड़ाई में ज्यादा और ऊंचाई में कम, ठीक है, समझ में आया इतना? हमने देखा लावा दो तरह का होता है, तीन तरह के पदार्थ हमने देखे ज्वालामुखी से निकलते हैं, कौन कौन से? पहला तो होता है जलवाष्प और गैस, दूसरा होता है आपके विखंडित विखंडित पदार्थ। विखंडित पदार्थ में हमने देखा कई सारे तरह के निकल रहे हैं, उनके आकार के अनुसार हम उनको बांट रहे हैं, जिसमें हमने देखा बम, लैपिली, प्यूमिस, स्कोरिया और ऐश, ठीक है। और इसके बाद हमने देखा लावा, तीसरा पदार्थ। लावा दो तरह का होता है, एसिड और बेसिक लावा, ठीक है। तो ये अपन को समझ में आ गया, एसिड लावा में सिलिका ज्यादा होता है, सिलिका ज्यादा होने की वजह से उसका रंग जो होता है हल्का होता है, पीला होता है और वो गाढ़ा होता है। गाढ़ा होने की वजह से उसकी ऊंचाई ज्यादा होगी और चौड़ाई कम होगी। और जहां बेसिक लावा की हम बात करेंगे, पैठिक लावा की हम बात करेंगे, तो वहां पे क्या होगा, सिलिका की मात्रा उसमें कम होगी, इसलिए वो क्या होगा, गहरा होगा कलर में, रंग में, और काला होगा, तरलता उसकी ज्यादा होगी और तरल होने की वजह से उसकी चौड़ाई ज्यादा होगी और ऊंचाई कम होगी। यहां तक आप सभी को समझ में आया? जल्दी से अपना चैट बॉक्स में लिख के बताएं कि आप यहां तक समझ चुके हैं, जिससे हम आगे बढ़ेंगे। यहां तक हम आप समझ चुके हैं बिल्कुल? बताएं मैडम, एग्जाम्पल भी दे दो। एग्जाम्पल जरूर देंगे बिल्कुल, एक बार जैसे जैसे हम सारे पढ़ते जाएंगे ज्वालामुखी तो हम एग्जाम्पल भी देंगे, ठीक है। यहां तक आपको समझ में आ चुका है, ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके अंग यानी पार्ट्स, ज्वालामुखी के क्या क्या पार्ट होते हैं, Volcano के क्या क्या पार्ट होते हैं, ठीक है। इसके अंग देखेंगे हम अलग अलग। जैसे ये ज्वालामुखी है मान लिया हमने, इसके अंदर से ये नीचे इसका एस्थेनोस्फेयर, ये आपका लिथोस्फेयर, नीचे एस्थेनोस्फेयर। एस्थेनोस्फेयर और लिथोस्फेयर क्या होता है ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं पहले। लिथोस्फेयर, ठीक है। अब क्या हो रहा है, एस्थेनोस्फेयर क्या है, मैग्मा चैम्बर है और इसके अंदर बहुत सारा तरल पदार्थ में मैग्मा भरा हुआ है, ठीक है। अब यहां से क्या हो रहा है, आपके एस्थेनोस्फेयर से ये लावा ऊपर चढ़ रहा है, यानी ऊपर फोर्स लगा रहा है और फोर्स लगा के ये ऊपर सतह पर आ रहा है इस तरीके से, ठीक है। ये एक नली के द्वारा ऊपर आएगा, ठीक है। ये वेंट बन गया और ये छेद बन गया, ठीक है। और यहां से जो है आपका लावा निकलेगा। अब इसमें हम क्या क्या अंग देख सकते हैं, ये जो आकृति बनी, ये पर्वत जैसी आकृति, इसको हम बोलते हैं ज्वालामुखी पर्वत।
ज्वालामुखी पर्वत या वोल्केनिक माउंट, ठीक है। ये हो गया आपका ज्वालामुखी पर्वत। अब ये जो आपका ऊपर जो आपको देख रहा है छेद, जिसमें से होकर ज्वालामुखी, जिसमें से होकर लावा निकला है, उस छेद को हम क्या कहते हैं? ज्वालामुखी छिद्र, ज्वालामुखी छिद्र बोलते हैं इसको। ये जो छेद है जिससे होकर लावा बाहर प्रकट हुआ है, ठीक है। अब ये जो नली है, ये जो नली आपको दिख रही है, इसे हम बोलते हैं ज्वालामुखी नली या वोल्केनिक पाइप, ज्वालामुखी नली या वोल्केनिक पाइप, ठीक है। ये आपको तीनों चीजें समझ में आई कि इसके अंग जो होंगे क्या होंगे, ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी छिद्र और ज्वालामुखी नली। अब देखिए क्या होगा, ये जो ज्वालामुखी है, ये हमने देखा ज्वालामुखी का जो पर्वत है, ज्वालामुखी पर्वत, ठीक है, ये इसकी नली है और ये छिद्र है। अब आपने मान लीजिए, मान लिया कि ये जो छिद्र है अगर ये बड़ा हो जाए, ठीक है, ये जो छिद्र है अगर वो थोड़ा बड़ा हो जाए तो उसे हम बोलते हैं क्रेटर, क्रेटर बोलते हैं इसको, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही क्रेटर, ठीक है। और अगर ये छिद्र और दोबारा विस्फोट की वजह से या किसी भी और वजह से और ज्यादा बड़ा हो जाए, ठीक है, और ज्यादा बड़ा हो जाए तो इसे हम बोलते हैं कालडेरा, कालडेरा, ठीक है। तो क्रेटर होता है और कालडेरा होता है। क्रेटर में कई बार क्या होता है कि जब जब ये ज्वालामुखी जो होता है, जब ये ज्वालामुखी में से लावा निकलना बंद हो जाता है तो कई बार बारिश का पानी या किसी भी और पानी की जमाव की वजह से इसके अंदर एक झील नुमा आकृति बन जाती है, यानी पानी का जमाव हो जाता है और झील बन जाती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, क्रेटर झील कहते हैं, क्रेटर लेक, या उसे हम बोलते हैं क्रेटर झील, ठीक है। तो हमने इसमें कई चीजें देखी, ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी छिद्र, ज्वालामुखी नली और इसके अलावा क्रेटर और काल्डेरा, और इसके साथ ही हमने देखी क्रेटर लेक। अब हम आगे बढ़ते हैं इसमें, ठीक है। प्रकार देखो क्या क्या होते हैं ज्वालामुखी। देखो हम ज्वालामुखी को जब टाइप्स उसकी बात करेंगे, हम टाइप्स की बात करेंगे Volcano की, तो दो तरह से हम उसका डिवीजन क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, ठीक है। पहला जो डिवीजन होगा वो किस तरीके से होगा कि अगर हम बात करें जो ज्वालामुखी में से उद्गार निकल रहा है, यानी जो जिस तरह का विस्फोट उसमें हो रहा है, उस अकॉर्डिंग इसको बांट सकते हैं, तो यानी उद्गार के अनुसार, ठीक है। पहला इसका प्रकार होगा उद्गार के अनुसार या इरप्शन, अकॉर्डिंग टू इरप्शन।
अकॉर्डिंग टू इरप्शन, उद्गार के अनुसार, ठीक है। और दूसरा हमारा प्रकार होगा समय अवधि के अनुसार, ठीक है, यानी कितनी देर तक वो ज्वालामुखी कितने टाइम से पहले फटा था, यानी समय के अनुसार, समय के अनुसार। अब समय के अनुसार का मतलब क्या हो गया, अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन, ठीक है। अब देखिए जो हमारे हमने देखा उद्गार के अनुसार और समय के अनुसार, ठीक है। अब उद्गार के अनुसार जो होगा उसको हम दो पार्ट्स में बांटेंगे, ठीक है। जो इरप्शन के अकॉर्डिंग है उसको हम दो पार्ट्स में बांटेंगे। एक तो होगा केंद्रीय उद्गार वाले, ठीक है, केंद्रीय उद्गार वाले, केंद्रीय उद्गार वाले, और दूसरा क्या होगा, दूसरा होगा आपका फिशर इरप्शन टाइप, यानी दरारी उद्भेदन वाले, दरारी उद्भेदन, ठीक है। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है, केंद्रीय जो होगा, केंद्रीय उद्गार वाले जो होंगे उसमें क्या होगा, जो ज्वालामुखी होगा वो एक छेद से, एक पाइप के थ्रू, एक नली के थ्रू, जो अभी हमने देखा था ज्वालामुखी नली, उसके माध्यम से उस छेद से निकलेगा बहुत ही एक विस्फोट के साथ, ठीक है। तो विस्फोट के साथ जब वो होगा तो उसे हम बोलेंगे केंद्रीय उद्गार। और जब होगा दरारी उद्भेदन का क्या मतलब है, अगर आपको याद आ रहा हो जो हमने महाद्वीपीय प्रवाह और हमारी प्लेट विवर्तनी की सीरीज में हमने देखा था कि जब दो प्लेट एक दूसरे से दूर जाती हैं तो बीच में क्या होता है, एक दरार बन जाती है, और उस दरार में से क्या होगा, जो मैग्मा है वो निकल के आ जाएगा, यानी एक दरार नुमा बीच में बन जाएगा। जब ये प्लेट इधर खिसकी, ये प्लेट इधर खिसकी, तो बीच में क्रैक्स पड़ जाएंगे, दरार हो जाएगी, और यानी यहाँ पे कोई नली नहीं होगी, यहाँ पे पूरी दरार होगी जिसमें से निकल के लावा बाहर आ जाएगा। यानी इधर तो क्या हो रहा है, छेद से बाहर आ रहा है, ज्वालामुखी नली के माध्यम से बाहर आ रहा है, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे दरार से बाहर आ रहा है, यानी उस क्रैक से बाहर आ रहा है, ठीक है। तो केंद्रीय और दरारी उद्भेदन, जैसे हमारा जो दक्कन का लावा है, दक्कन का पठार है, लावा पठार, उसमें क्या हुआ है, दरारी उद्भेदन हुआ है, एक दरार बन गई और उस दरार से जो है लावा निकल के बाहर आ गया। समय के अनुसार देखो क्या होते हैं इसके डिवीजन। पहला जो होगा आपका एक्टिव Volcano, एक्टिव Volcano यानी सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है। इसका मतलब जो क्या है, जो जिसमें से लगातार लावा निकल रहा है और अभी भी उसमें जो है विस्फोट हो रहे हैं। क्या भारत के किसी सक्रिय ज्वालामुखी का नाम बता सकते हैं? जल्दी से अपने चैट बॉक्स में लिखकर बता दें, क्या भारत में ऐसा कोई सक्रिय ज्वालामुखी है? प्लीज मैं वेट कर रही हूं, जल्दी से लिखें। एक्टिव Volcano, क्या भारत में ऐसा कोई एक्टिव Volcano है, सक्रिय ज्वालामुखी है?
बताइए कौन, क्या नाम है उसका? बैरन, बिल्कुल सही जवाब है। बैरन जो है हमारा भारत का सक्रिय ज्वालामुखी है, बैरन आइलैंड। ठीक है, जो बैरन द्वीप है वो भारत का सक्रिय ज्वालामुखी है। ठीक है, सक्रिय ज्वालामुखी जिसमें अभी भी लावा निकल रहा है और निकलता रहता है। दूसरा हो गया डॉर्मेंट, यानी प्रसुप्त ज्वालामुखी। डॉर्मेंट या प्रसुप्त ज्वालामुखी। डॉर्मेंट ज्वालामुखी ऐसे होते हैं जिनमें पहले लावा, जिसमें पहले ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, उसके बाद वो शांत हो गया, यानी उसमें से लावा निकलना बंद हो गया, लेकिन दोबारा कभी वर्षों के बाद उसमें दोबारा विस्फोट हुआ और ज्वालामुखी फट गया और दोबारा से लावा का उद्भेदन शुरू हो गया, तो इसे बोलते हैं डॉर्मेंट ज्वालामुखी। ठीक है, इसके अलावा लास्ट होता है एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट या मृत ज्वालामुखी, यानी ऐसा ज्वालामुखी जिसमें से क्या है, जिसमें से लावा निकलना बंद हो चुका है और उसमें भविष्य में भी उसके दोबारा लावा के प्रस्फुटन की उसमें आशंका नहीं है। ठीक है, जब ऐसा ज्वालामुखी होगा तो उसे हम बोलेंगे एक्सटिंक्ट ज्वालामुखी। जनरली इसमें क्या होता है, जब किसी ज्वालामुखी के ऊपर क्रेटर झील का निर्माण हो जाता है, अभी मैंने आपको बताया था क्या होती है क्रेटर और काल्डेरा और क्रेटर लेक क्या होती है, तो जब किसी ज्वालामुखी के ऊपर क्रेटर झील का निर्माण हो जाता है तो हम मान लेते हैं कि वो ज्वालामुखी एक्सटिंक्ट हो चुका है, मृत हो चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा। अब इसमें से जो केंद्रीय ज्वालामुखी है हम उसको थोड़ा और विस्तार में पढ़ेंगे। केंद्रीय ज्वालामुखी, केंद्रीय ज्वालामुखी जो है वो पांच प्रकार के होते हैं। पहला तो इसमें से होता है हवाईयन टाइप। ठीक है, हवाईयन प्रकार का, हवाईयन प्रकार का, हवाईयन तुल्य। क्या मुझे बताएंगे कि हवाई जो द्वीप है, हवाई आइलैंड्स हैं, वो कहां पर है, कौन से महासागर में है? जल्दी से लिख के बताएं, जल्दी से अपना जो है चैट बॉक्स में अपना आंसर लिख के भेजें कि हवाई, हवाई जो आइलैंड्स हैं, हवाई आइलैंड कहां पर है, अगर आपको पता है। हवाई द्वीप कौन से महासागर में है? प्रशांत में, बिल्कुल सही जवाब है। जो हवाई जो द्वीप है हमारे, हवाई हवाईयन जो है वो प्रशांत महासागर में है और वहां पे जो ज्वालामुखी हो रहा है वो हवाईयन तुल्य है, यानी उस तरह को हमने एक आइडेंटिफाई कर लिया कि वो हवाई तुल्य ज्वालामुखी है। दूसरे जो हमारे होते हैं वो होते हैं स्ट्रोम्बोली, स्ट्रोम्बोली तुल्य। देखिए स्ट्रोम्बोली जो ज्वालामुखी है वो आपका आपके भूमध्य महासागर में, भूमध्य सागर में स्थित है। भूमध्य सागर में स्ट्रोम्बोली जो ज्वालामुखी है ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है और इसमें से निरंतर जो है लावा निकलता है, तो इस वजह से इसको हम कई बार जो भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहा जाता है। जो स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी है उसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ हम कहते हैं। तो इसे आप याद करें, इस ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं।
ठीक है, ये आपका हो गया स्ट्रोम्बोली तुल्य। तो आप इस जो फैक्ट है इसको नोट करके रख लें, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ हम कहते हैं स्ट्रोम्बोली को। तीसरा जो है आपका उसे हम बोलते हैं, तीसरे प्रकार का ज्वालामुखी है वोल्केनियन टाइप, वोल्केनियन तुल्य, वोल्केनियन तुल्य। वोल्केनियन जो ज्वालामुखी है वो भी आपका, वोल्केनियन जो ज्वालामुखी है वो भी भूमध्य सागर में स्थित है और लगभग स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी के पास ही स्थित है। चौथा जो है आपका वो है विसुवियस। और पांचवा जो प्रकार है इसका, पांचवा प्रकार है आपका पीलियन टाइप, पीलियन प्रकार का। ठीक है, देखिए इनमें से एक चीज बात याद करने की, जो विसुवियस ज्वालामुखी है इसे प्लीनियन ज्वालामुखी भी कहते हैं, क्योंकि प्लीनी महोदय ने जो है इसकी, इसके बारे में अध्ययन किया था, इसे हम प्लीनियन ज्वालामुखी भी कहते हैं। तो अगर आपके एग्जाम में प्लीनियन पूछ रहे हैं या पीलियन पूछ रहे हैं तो ये आपको याद रखना है, जिससे आप एग्जाम में कंफ्यूज नहीं हो कि पीलियन अलग है और प्लीनियन ज्वालामुखी जो है वो अलग है। ठीक है, तो अब आपको ये समझ में आया कि पांच प्रकार के ज्वालामुखी हैं, हवाईयन, स्ट्रोम्बोली, वोल्केनियन, विसुवियन और पीलियन। इसको हम पढ़ क्यों रहे हैं, हम ये पांचों को क्यों पढ़ रहे हैं, तो इसके बारे में हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि अगर हम बात करें सिलिका की, इनको पांच प्रकारों में हमने क्यों बांटा है, ठीक है, तो वो हम देख लेते हैं कि इसको पांच प्रकार में हमने क्यों बांटा है। अगर हम बात करें सिलिका की मात्रा की, ठीक है, सिलिका की मात्रा की अगर हम बात करें तो जैसे जैसे हम हवाईयन तुल्य से नीचे जाएंगे पीलियन की तरफ, तो सिलिका की मात्रा जो है बढ़ती जाती है, सिलिका की मात्रा धीरे धीरे बढ़ रही है। यानी हवाईयन तुल्य जो ज्वालामुखी है उसमें सिलिका की मात्रा सबसे कम है और इसलिए उसमें जो विस्फोट भी है वो सबसे कम हो रहा है, क्योंकि सिलिका क्या होगा, जैसे जैसे सिलिका ज्यादा होगा तो क्या होगा, हमने पढ़ा था अभी कि गाढ़ा होगा, लावा क्या हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है ज्यादा सिलिका की वजह से। तो जैसे लावा गाढ़ा होगा तो उसका विस्फोट भी क्या होगा, ज्यादा भयानक होगा। तो यहाँ पे सिलिका कम है तो इसका विस्फोट भी क्या है, कम विनाशकारी है। ठीक है, तो जैसे जैसे हम इस ऑर्डर में नीचे जा रहे हैं तो हमारी सिलिका की मात्रा जो है बढ़ रही है। अब सिलिका की मात्रा बढ़ रही है, इसका मतलब क्या मैंने बताया, विस्फोट जो है, विस्फोट भी जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे, यानी पीलियन ज्वालामुखी का जो विस्फोट है वो सबसे ज्यादा तीव्र है, सबसे ज्यादा तेज है। ठीक है, तो विस्फोट हमने देख लिया। अब इसके अंदर अगर हम देखें गाढ़ापन, अगर हम बात करें गाढ़ेपन की, ठीक है, तो जैसे जैसे सिलिका ज्यादा होगा वैसे वैसे क्या होगा, लावा गाढ़ा होता चला जाएगा, तो इसमें गाढ़ापन भी ऊपर से नीचे के क्रम में बढ़ेगा, ठीक है। तो ये समझ में आया आपको, हवाईयन, स्ट्रोम्बोली, वोल्केनियन, विसूवियन और पिलियन, ये आपको इसी ऑर्डर में याद रखने हैं। और इसके लिए जो सिलिका है, जैसे हम ऊपर से नीचे की ओर जाएंगे सिलिका बढ़ता जाएगा, विस्फोट बढ़ता जाएगा, गाढ़ापन जो है बढ़ता जाएगा। तो अगर आप इसको, ये आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं कि इनको क्रम में जमाएं, कि इनको सिलिका से सिलिका के बढ़ते क्रम में जमाएं, ये ज्वालामुखी दे देंगे आपको, तो आपको ये इसी ऑर्डर में याद होने चाहिए। अगर आप, अगर आपको या तो आप इसे कॉपी में लिख लें या फिर जिस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास रख लें, जिससे आप इसको रिवाइज कर सकें, ठीक है। तो केंद्रीय उद्गार के आधार पर हमने पांच तरह के ज्वालामुखी देखे। अब हम आगे बढ़ते हैं वितरण। ज्वालामुखी का अगर हम वितरण की बात करें तो उसमें क्या होगा, हम अगर हम वितरण देखें तो सबसे ज्यादा ज्वालामुखी हम एक जगह डिस्कस कर चुके हैं कि पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, एक जगह हमने डिस्कस किया था हमारी पुरानी सीरीज में, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर या प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला, प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला। तो आप लोगों से मेरा सवाल ये है कि जो प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला है, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है, ये जो बनी है, ये जो मेखला बनी है, वो किस प्रकार की दो प्लेटों के अभिसरण से बनी है? यानी इसमें महाद्वीप और महाद्वीपीय प्लेटों का अभिसरण हो रहा है, या महासागरीय महासागरीय प्लेटों का अभिसरण हो रहा है, या महाद्वीपीय और महासागरीय प्लेटों का अभिसरण हो रहा है, या फिर आप ऐसा कहना चाहेंगे कि इसमें अभिसरण ना होके अपसरण हो रहा है। तो जल्दी से बताएं अपना चैट बॉक्स में आंसर लिख के कि जो प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला है वो किस प्रकार की दो प्लेटों के अभिसरण से या अपसरण से बनी है। जल्दी से बताएं, मैं आपके आंसर्स का जो है वेट कर रही हूं। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, जल्दी से बताएं, मैं वेट कर रही हूं। अगर आप हमारी पुरानी सीरीज, अगर देखिए आपने हमारी पुरानी सीरीज नहीं देखी है तो आप जाके दोबारा एक बार हमारी पुरानी सीरीज जरूर देखें इस वीडियो के बाद, जिससे आपके क्लियर फंडामेंटल जो है क्लियर हो जाएं। किस तरह का उसमें हो रहा है, कन्वर्जेंस हो रहा है, ठीक है, कुछ लोग लिख रहे हैं कन्वर्जेंस हो रहा है, अभिसरण हो रहा है, पर किस तरह की दो प्लेटें हैं जिनका अभिसरण हो रहा है?
जल्दी से बताएं। महासागरीय और महाद्वीपीय, बिल्कुल सही है। जो महासागरीय और महाद्वीपीय यानी ओशियन एंड कॉन्टिनेंट, इन दो प्लेटों के अभिसरण से हमारा जो है प्रशांत महासागरीय जो हम बोल रहे हैं अग्नि मेखला का निर्माण हुआ है। उसमें क्या हो रहा है, जो आपकी अगर हम बात करें अमेरिकन प्लेट, अमेरिकन प्लेट किससे मिल रही है आपकी? जुआन डी फूका, नाजका और कोकोस प्लेट से मिल रही है अमेरिकन प्लेट। और इधर साइड जो आपकी प्रशांत महासागरीय प्लेट है वो किससे मिल रही है? यूरेशियन प्लेट से जाकर मिल रही है। तो ये जो हमारी पूरी प्रशांत महासागरीय जो मेखला है उसका निर्माण होता है। तो मैंने बताया था कि जब भी महासागरीय प्लेट महाद्वीपीय प्लेट से मिलेगी तो क्या होगा, महासागरीय प्लेट का घनत्व ज्यादा होता है और ज्यादा होने की वजह से महासागरीय प्लेट का क्षेपण होगा किसके नीचे? महाद्वीपीय प्लेट के नीचे। तो महाद्वीपीय प्लेट के नीचे महासागरीय प्लेट का अभिसरण होगा और इसकी वजह से क्या होगा, कुछ मात्रा में जो आपका जल है, महासागरीय जल है, वो भी नीचे चला जाएगा। और जब वो एस्थेनोस्फीयर में जाके गर्म होगा तो वहां पे जलवाष्प बनेगी और उस जलवाष्प की वजह से जो क्या है विस्फोट हमारे तीव्र होंगे या ज्यादा होंगे। ठीक है, तो मैंने आपको बताया था विश्व के सबसे ज्यादा ज्वालामुखी और विश्व के सबसे ज्यादा भूकंप वो हमें किस क्षेत्र में देखने को मिलते हैं? प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला में देखने को मिलते हैं। जैसा कि हम जानते हैं जापान, जापान में बहुत ज्यादा भूकंप आते हैं और वो भी प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला का भाग है। ठीक है, तो इससे हमने देखा कि जो हमारी पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है उसमें सबसे ज्यादा ज्वालामुखी होते हैं, लगभग साठ प्रतिशत से भी ज्यादा। ठीक है, तो विश्व के साठ प्रतिशत से ज्यादा ज्वालामुखी पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में है। जैसे अगर हम बात करें फ्यूजियामा, माउंट फ्यूजियामा, इसके अलावा माउंट मेयॉन, इस तरह के हमारे बहुत सारे जो ज्वालामुखी हैं वो हमें प्रशांत महासागरीय मेखला में देखने को मिलते हैं। दूसरे हमारे हो गए वितरण में, अगर हम आगे दूसरे की बात करें तो वो क्या है, मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट यानी मध्य महाद्वीपीय मेखला। ठीक है, दूसरा हमारा है मध्य महाद्वीपीय मेखला। मध्य महाद्वीपीय मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट कौन सी है? मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट जो है वो है आपकी जहां अफ्रीका यूरेशियन प्लेट से मिल रहा है, जहां Indo Australian belt belt Eurasian plate से आपकी मिल रही है। यानी जो दो प्लेटें हैं जब यूरेशिया प्लेट से मिल रही है अफ्रीका और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, तो वहां पे आपके जो बन रही है उसे मध्य महाद्वीपीय मेखला बोलते हैं। अगर हम बात करें हमारे हिमालय पर्वत की, तो वो किस वजह से बना है? इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जहां यूरेशियन प्लेट से मिल रही है वहां पे हमारा हिमालय पर्वत बना है। इसी प्रकार से और भी बहुत सारे वलित पर्वत हमें देखने को मिलते हैं, एटलस है, आल्प्स है, जो सारे कहाँ पर है? मध्य महाद्वीपीय मेखला में है, मिड जो है कॉन्टिनेंटल बेल्ट में है। ठीक है, वहां पे तो हमें अभी हमने बहुत सारे ज्वालामुखी की बात की, जैसे स्ट्रोम्बोली, स्ट्रोम्बोली की हमने बात की। इसके अलावा हम अगर बात कर रहे हैं कि जो हमने विसुवियस वल्केनियन देखा था अभी, वोल्केनियन ज्वालामुखी, स्ट्रोम्बोली, वोल्केनियन, इस प्रकार के बहुत सारे ज्वालामुखी जो हैं वो इस बेल्ट में है। माउंट पोपा जो कि अभी एक मृत ज्वालामुखी है, माउंट पोपा म्यांमार में है और अभी ये मृत ज्वालामुखी की श्रेणी में है। ठीक है, इस तरह की ये पूरे जो ज्वालामुखी है, हमारा जो बैरन आइलैंड है, बैरन द्वीप है, नारकोंडम है, ये सब भी कहाँ पर है? ये सब भी मध्य महाद्वीपीय मेखला के पार्ट हैं। ठीक है, अगर हम तो इसमें क्या होता है, लगभग 20 प्रतिशत या 21 प्रतिशत जो है, लगभग 20 प्रतिशत के आसपास वर्ल्ड के जो ज्वालामुखी हैं, विश्व के ज्वालामुखी हैं, वो मध्य महाद्वीपीय मेखला में देखने को मिलते हैं। इसके बाद हम बात करें तीसरे प्रकार के, जिसको हम बोल सकते हैं मध्य अटलांटिक कटक। ठीक है, मिड अटलांटिक रिज, मध्य अटलांटिक कटक, मिड अटलांटिक रिज। इसमें क्या है, जो हमारी म, म, जो अटलांटिक महासागर के बीचों बीच एक एस आकार की जो हमारी रिज है, कटक है, जो कि अभी हमने कल परसों की जो हमारी सीरीज थी विश्व का भूगोल सीरीज छह या सात में हमें उन्हें हमने उसे डिस्कस किया था, जो हमारी मध्य अटलांटिक कटक है, तो वो एस की शेप में है। और वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे आपकी अमेरिकन प्लेट पश्चिमी दिशा की ओर जा रही है और जो आपकी यूरेशियन और अफ्रीकन प्लेट है वो पूरब की दिशा की ओर जा रही है। तो इस वजह से बीच में क्या होता है, दरारी उद्भेदन होता है। जो मिड अटलांटिक जो रिज है वो क्या है, एक दरारी उद्भेदन वाला ज्वालामुखी है और वो पूरी जो रिज है वो ज्वालामुखी लावा से बनी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जब मैंने आपको बताया था जब दरारी उद्भेदन होगा तो उसमें क्या होगा, बेसाल्टिक लावा निकलेगा, जो कि बहुत ज्यादा उसमें सिलिका की मात्रा कम होगी और उसकी क्या होगी, चौड़ाई ज्यादा होगी, ऊंचाई कम होगी। लेकिन उसमें एक और चीज क्या होगी, विस्फोट जो होंगे वो कम होंगे, यानी उसमें जो है भूकंप और ज्वालामुखी कम आएंगे। तो यहाँ पर जो है ये तीसरे नंबर पे आता है अगर हम बात करें वितरण की। ठीक है, और चौथा जो होता है वो हमारा होता है अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी। चौथा जो हम होगा, चौथा अंतराप्लेटीय, इंट्राप्लेट ज्वालामुखी, इंट्राप्लेट ज्वालामुखी। इंट्राप्लेट या अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी क्या होता है, जैसे हमारा दक्कन का लावा है, ठीक है, वो ना तो किसमें आता है, मध्य महाद्वीपीय बेल्ट में आता है, ना ही मध्य अटलांटिक में आता है, ना ही वो क्या होता है, प्रशांत महासागरीय मेखला में आता है। वहां पे ना किसी प्लेट का अभिसरण हो रहा है, ना किसी प्लेट का अपसरण हो रहा है। वहां पे क्या हो रहा है, वो कभी प्लेट के, किसी भी प्लेट के बीचों बीच जो है वो निकल आया। तो इस तरीके से कुछ जो होते हैं ज्वालामुखी वो किसी प्लेट के अंदर ही होते हैं, यानी प्लेट के किनारों पर ना होकर प्लेट के अंदर ही हो जाएंगे। ये तीनों जो हमने देखे, ये तीनों ही जो ज्वालामुखी हैं वो तो किसमें थे, प्लेट के किनारों पर। जैसे हमने देखा पैसिफिक रिंग, ये महाद्वीपीय और महासागरीय प्लेट के मिलने से हुआ। मध्य महाद्वीपीय मेखला जो है वो किससे हुआ, जो महाद्वीपीय और महाद्वीपीय प्लेट के मिलने से हुआ, और जो हमारी मध्य अटलांटिक कटक है वो हमारा किससे हुआ, दो महाद्वीपीय या दो महाद्वीपीय प्लेटों के अलग होने से हुआ। लेकिन जो अंतरा प्लेटीय होता है वो क्या होता है, प्लेट के अंदर होता है, ठीक है। तो इंट्रा प्लेट ज्वालामुखी है और इसकी मात्रा जो है सबसे कम है, इसमें विस्फोट भी जो है कम होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने इनका वितरण देखा चारों का, जो ज्वालामुखी का वितरण है, तो आप इसको भी नोट करके रख लें, क्योंकि आपसे ये पूछा जाएगा अक्सर कि सबसे ज्यादा ज्वालामुखी कहाँ प्रस्फुटित होते हैं और आपके पास ये ऑप्शन होंगे, तो आपको क्या टिक करना है, प्रशांत महासागरीय अग्नि मेखला। ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत सारे पीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है। आगे हम जा रहे हैं स्थलाकृतियां, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि जो ज्वालामुखी से किस किस प्रकार की स्थलाकृतियां बनती हैं, तो हम एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले तो हमने देखा था कि एक ज्वालामुखी पर्वत टाइप बनता है, ठीक है। तो टोपोग्राफी में पहला तो क्या होगा, अगर मान लीजिए किसी ज्वालामुखी से लावा कम निकला और जो फ्रेगमेंटेड मटेरियल की हमने बात की थी, विखंडित पदार्थ जिसके अंदर बम, लैपिली, प्यूमिस, स्कोरिया, ऐश ये सब निकल रहा था, ये ज्यादा निकला, ठीक है। अगर मान लीजिए विखंडित पदार्थ ज्यादा है और लावा कम है, विखंडित पदार्थ ज्यादा है और लावा कम है, तो ऐसा जो ज्वालामुखी बनेगा वो ऊंचाई में ऐसे ज्यादा होगा क्योंकि पत्थर टूट के बाहर निकलेंगे, उछलेंगे आसमान में और वापस से नीचे आकर सेटल हो जाएंगे। तो इसे हम बोलते हैं सिंडर शंकु या सिंडर कोन, सिंडर शंकु या सिंडर कोन, ठीक है। तो ये तो हमारे हो गए पहली स्थलाकृति कि सिंडर कोन क्या होता है, ऐसा ज्वालामुखी जिसके अंदर विखंडित पदार्थों की मात्रा ज्यादा होती है और लावा की मात्रा कम होती है। इसका मतलब ये क्या होगा, ये बहुत ही लूज होगा, इसमें बॉन्डिंग नहीं होगी। लावा क्या करता है, लावा बांधने का काम करता है, चिपकाने का काम करता है, एक तरह से गम जैसा होता है। और गम क्या करता है, गम का काम होता है चिपकाना, ठीक है। तो जो लावा होगा वो क्या करेगा, चिपकाएगा, पर लेकिन यहाँ पे लावा की मात्रा कम है तो ये बहुत ही लूज टाइप का ज्वालामुखी होगा। दूसरा कौन सा होगा, दूसरा हमने देखा कि अगर मान लीजिए पहले ये ज्वालामुखी, एक ही ज्वालामुखी बहुत बार फट चुका है, हमने देखे ना कई इस तरह के एक्टिव Volcano, डॉर्मेंट Volcano, यानी सक्रिय ज्वालामुखी या प्रसुप्त ज्वालामुखी। तो पहले ये जब ये ज्वालामुखी का उद्भेदन हुआ तो पहले इसमें सपोज लावा निकला, दूसरी बार उद्भेदन हुआ तब इसके अंदर क्या निकला, सपोज विखंडित पदार्थ ज्यादा निकले, फिर दोबारा से इसका विस्फोट हुआ तो लावा निकला। तो इस प्रकार से इस पे परत दर परत ये जमता जाएगा। तो जब परत दर परत इस पे जो है लावा का जमाव होता जाएगा, विखंडित पदार्थों का जमाव हो, जमाव होता जाएगा, तो इस प्रकार के ज्वालामुखी को हम बोलते हैं कंपोजिट ज्वालामुखी, कंपोजिट Volcano या मिश्रित कंपोजिट Volcano या फिर मिश्रित ज्वालामुखी, ठीक है। तो ये हमारा हो गया दूसरे टाइप का ज्वालामुखी। पहला था सिंडर, दूसरा क्या होगा, कंपोजिट, कंपोजिट ज्वालामुखी। थर्ड पे जब हम जा रहे हैं कि तीसरे प्रकार का ज्वालामुखी क्या है, तो उसमें क्या है, सपोज ये ज्वालामुखी बना, ठीक है, ये आपका ज्वालामुखी था, इसमें ये वोल्केनिक पाइप है, ये नली है, ज्वालामुखी नली। अब इसमें दोबारा से विस्फोट हुआ, इसी ज्वालामुखी में दोबारा से विस्फोट हुआ और ये विस्फोट होके इसमें इस बार इस जगह से वापस से निकला लावा। पहले तो देखो यहाँ से निकला था, ज्वालामुखी छिद्र यहाँ पर था, अब दूसरी बार जब इसमें विस्फोट हुआ तो ज्वालामुखी का छिद्र यहाँ बन गया, यानी यहाँ से ज्वालामुखी निकला। तो इसके ऊपर एक छोटा सा ज्वालामुखी पर्वत और बन जाएगा। इस तरीके से मान लीजिए तीसरी बार जब निकला तो तीसरी बार इस जगह से निकल आया और यहाँ पर भी आपके एक ज्वालामुखी पर्वत या छिद्र बन गया। तो इस तरह का जो ज्वालामुखी होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं पैरासाइटिक, पैरासाइटिक Volcano या परपोषित शंकु, ठीक है, पैरासाइटिक कोन या परपोषित शंकु, ठीक है। तो ये आपके तीन तरह के हो गए। इसके अलावा एसिड जो होगा, एसिड का मैंने आपको बताया था कि ऊंचाई ज्यादा होगी और जो बेसिक होगा, पैठिक होगा, उसकी जो क्या है चौड़ाई ज्यादा होगी, ऊंचाई कम होगी। तो जो भी आपका एसिडिक वाला होगा यानी अम्लीय जो लावा बन, अम्लीय जो शंकु बनेगा उसकी ऊंचाई ज्यादा होगी और वो पर्वत के समान होगा। और जो पैठिक लावा से बना होगा, पैठिक शंकु होगा, उसकी चौड़ाई ज्यादा होगी यानी वो एक पठार जैसा होगा। तो पर्वत और पठार वाला भी आपको समझ में आ गया कि जिसमें सिलिका की मात्रा कम होगी उसमें क्या होगा, तरलता ज्यादा होगी और उसकी चौड़ाई ज्यादा होगी, वो ज्यादा दूर तक फैलेगा तो वही पठार नुमा आकृति बनेगी। तो इस प्रकार से हमने ये सारे ज्वालामुखी देखे और इनके जो है बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी हैं। तो वो जब हम पर्वत पढ़ेंगे तो उन पर्वतों में जो है उनको विश्व के मानचित्र पर उनको मैप भी कर लेंगे। तो वो चीजें जो है वो आप पर्वत श्रृंखला तक उसका वेट कीजिए, हम सारे ज्वालामुखी जो है एक एक करके सभी जगह मार्क कर लेंगे, तो उस मैप के थ्रू आपको ज्यादा समझ में आएगा। तो अगली बार जब भी आप हमारी क्लास में आए, लाइव आए, तो आप अपने साथ एक एटलस जरूर लेके आए, जिससे आप उस एटलस में उन जगहों को मार्क कर सकें। अगर आपके इस सीरीज से लेकर रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं अपने चैट बॉक्स में, मैं आपके क्वेश्चंस का वेट कर रही हूँ। कालडेरा भी होता है क्या मैम? कालडेरा मैंने आपको बताया था कि अगर कोई क्रेटर है उसमें दोबारा विस्फोट हो जाए और वो बड़ी क्रेटर में बदल जाए, बड़ा क्रेटर होता है उसको कालडेरा बोलते हैं। लावा डोम क्या होता है? वही लावा जो शंकु होता है या ज्वालामुखी पर्वत जो होता है उसे हम लावा डोम बोलते हैं। डोम थोड़ा पठार तरह का होता है और इसलिए जो बेसिक लावा यानी आपके पैठिक लावा से जो बना होता है उसे हम बोलते हैं लावा डोम।
ज्वालामुखी द्वारा निर्मित सबसे बड़ी आंतरिक स्थलाकृति, ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं हमारी लास्ट सीरीज में, जिसमें कि हमने डिस्कस किया था आपके जो स्थलाकृतियां होंगी उसके अंदर हमने बता चुके हैं जो बैथोलिथ होता है वो ज्वालामुखी से निर्मित सबसे बड़ी स्थलाकृति होती है। अगर आपने हमारी पहले वाली सीरीज नहीं देखी है तो प्लीज आप उनको भी देखें, जिससे आपके ज्वालामुखी ज्योग्राफी के फंडामेंटल्स ज्यादा क्लियर हों। एक्टिव Volcano तो जैसे मैंने आपको बताया स्ट्रोम्बोली, जिसे हम भूमध्य सागर का क्या बोलते हैं, प्रकाश स्तंभ भी बोलते हैं। इसके अलावा भारत में बैरन आइलैंड है, तो बहुत सारे एक्टिव ज्वालामुखी हैं। और अगर हम बात करें डॉर्मेंट की, प्रसुप्त ज्वालामुखी, तो ऐसा एक क्राका, तो क्राकाताओ, ठीक है, क्राकाताओ एक ज्वालामुखी है, क्राकाताओ, जो कि आपके सुंडा जल डमरू मध्य के पास स्थित है। ये एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है क्राकाताओ। डोम क्या होता है? डोम का मतलब वही शंकु होता है, डोम या पठार जैसा एक शंकु हो उसे डोम कहते हैं। एक्टिव Volcano के एग्जाम्पल में दे, दे चुकी हूँ, स्ट्रॉम्बोली है, बैरन है, बहुत सारे ज्वालामुखी हैं। ज्वालामुखी क्यों आते हैं, ये हमारी प्लेट प्लेट विवर्तनी की जो सीरीज थी, अगर आप वो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ज्वालामुखी क्यों आते हैं। ऑस्ट्रेलिया में Volcano या भूकंप क्यों नहीं आते? ऑस्ट्रेलिया में देखो ऐसा नहीं कि कहीं भी भूकंप या ज्वालामुखी नहीं आते, पर ऑस्ट्रेलिया क्या है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट का पार्ट है, और ऑस्ट्रेलिया पूरा जो महाद्वीप है वहां पे किसी भी प्लेट का किनारा नहीं लगता है। तो जब किनारा नहीं लगता तो प्लेट के किनारों पर ही सबसे ज्यादा ज्वालामुखी और भूकंप आते हैं। इस वजह से जो है आपके वहां पर जो है ज्वालामुखी इतने नहीं आते हैं ऑस्ट्रेलिया में। हॉट स्पॉट क्या होता है, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। देखिए हॉट स्पॉट क्या होता है, जैसे जब हम बात करते हैं अंतरा प्लेट ज्वालामुखी की, या जिसकी हमने बात की थी इंट्रा प्लेट ज्वालामुखी, जिनकी मात्रा सबसे कम है, तो जब किसी पर्टिकुलर प्लेट के अंदर, किसी प्लेट के अंदर ज्वालामुखी आ रहा है, इसका मतलब क्या है, वहां पर नीचे एक हॉट स्पॉट होगा। हमने हॉट प्लूम्स की बात की थी, जब हमने महाद्वीपीय प्रवाह हमारी जो सीरीज थी उसके अंदर हमने हॉट प्लूम्स की बात की थी। तो हॉट प्लूम्स जो होते हैं, जहां पर हॉट प्लूम्स है वहां पर जनरली जो है हमें देखने को मिलते हैं हॉट स्पॉट वाले ज्वालामुखी, यानी अंतरा प्लेटीय ज्वालामुखी। तो जब भी कोई प्लेट हॉट स्पॉट के ऊपर से गुजरती है तो वहां जनरली जो है हमें ज्वालामुखी देखने को मिलते हैं। क्रेटर क्या है, ये अभी हमने इस सीरीज में बताया। अगर आप लेट जुड़े हैं तो इस सीरीज को दोबारा से शुरू से देखें, आपको ये सारे आंसर मिल जाएंगे। शेप ऑफ ज्वालामुखी वो हम अभी डिस्कस कर चुके हैं, बहुत सारे तरह के सिंडर हो गया आपका, आपका पर, परपोषित हो गया ज्वालामुखी, मिश्रित ज्वालामुखी हो गए, तो ये सारे शेप ही हैं इनकी।
ठीक है, मुझे लगता है सारे रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं अब, और आपके जो है मेन जो है क्वेश्चंस आई थिंक शॉर्ट सॉल्व हो चुके होंगे। तो आप इस तरह से हमारी सीरीज से जुड़े रहें और जितने भी क्वेश्चन हैं आपके, ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं जो हम अपनी पिछली वाली सीरीज में डिस्कस कर चुके हैं। तो आप हमारी जो पीछे की सातों सीरीज है आप एक बार उनको भी देखें और अपने फंडामेंटल्स जो हैं वो क्लियर करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Click on the subscribe button to subscribe to our channel. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.